रनबीर सिंग अपनी प्रेगनेंट पत्नी दिपिका पादुकोन के साथ पहुंचे सिध्धी विनायक मंदर इस कपल ने माता-पिता बनने से पहले लिया गनपती बपा का आशिवाद बहुत चल्द रनबीर सिंग के घर गुंजेंगे किलकारियां दोस्तों बॉलिवोड एक्टरस दिपिका पादुकोन इसी महीने यानी सतंबर में अपने पहले बच्चे की माँ बनने वाली है दिपिका पादुकोन ने हाल ही में अपने पती रनबीर के साथ मेटनिटी फोटो शूट करवाया था जो काफी चर्चा में रहा था अब ये कपल मुंबल के सिद्धी विनायक मंदीर पहुची है दिपिका पादुकोन और रनबीर सिंग ने मादा पिता बनने से पहले गनपती बपा के दर्शन कर उनका आर्शिवाद लिया है इस कपल की सिद्धी विनायक मंदीर के बाहर की तस्वीरें जमकर वायल हो रही है जिसमें रनबीर सिंग और दिपिका एक दूसरे के साथ हाथ थामी निज़र आ रही है इस दुरान उनकी फैमिली भी उनके साथ निज़र आई ग्रीन सारी में दिपिका बला की खुपसूरत लग रही थी वहीं कुर्ता पजामा में रनबीर सिंग भी काफी डैस्चिंग लग रही है दिपिका पादुकौन अपने पहले बच्चे की मा बनने वाली है इसको लेकर दिपिका काफी एकसाइटेड है दिपिका पादुकौन और रनबीर सिंग माता पिता बनने से पहले दोनों ने भगवान गनेश के दरबार में माथा टीका है दोनों ने अपनी खुशाल फामिली के लिए कामना की है सोशल मीडिया पर इन तस्वीरों और वीडियोस के वारल होनी के बाद लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी है एक यूजर ने लिखा रनबीर बहुत अच्छी हस्बेंट है और दिपिका का काफी खयाल भी रखते है दूसरी यूजर ने लिखा बहुत ही प्यारी जोड़ी है बपा अपना आशिवाद जरूर देंगे दीसरी यूजर ने लिखा एथिनिक ड्रेस में दिपिका और रनवीर काफी ज्यादा प्यारे लग रही है मिलते हैं आप से जल्दी एक और न्यू बॉलिवोड अपडेट के साथ तब तक के लिए टेक केर बाई बाई थाइंक यू